इस वीडियो में आपको बहुत साही चीत सीखने को मिलेंगी तो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपने आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीस सब्सक्राइब में आप हेल्प ले सकें तो अगर हम इस केस की बात करें तो दोनों पार्टीज का शादी हुआ था 16 January 2011 को और उनके भी जमान नहीं तो वाइफ ने फाइल किया था डिवोर्स का केस फैमरी कोर्ट में अंडर सेक्शन 13 क्लाउज 1 सब क्लाउज ए ऑफ हिंदु मैरीज एक 1955 और कोट ने क्या किया कि हब वाइफ के फेवर में कोट ने डिक्री ग्रांट कर दिया डिवोर्स का और हस्बंड को यह डिरेक्ट किया हस्बंड को यह ओर्डर दिया कि आप 60 लाक ऐल्म प्रिक्री मेरे फेवर में आ गया है तो सब कुछ हो गया नहीं उसके बाद आपको एक्जेक्शन फाइल करना पड़ता है उसके से रिलेटेट तो सेम वाइफ ने किया एक्जेक्शन पिटिशन फाइल किया सो डाट जो 60 लाक अमाउंट था वह रिकवर हो सके फो रिकवरी उसको फाइनल एनमुली मिला हुआ था तो उसके बाद हस्बें ने पे नहीं किया उतना अमाउंट 60 लाक पे नहीं किया तो उसके बाद एक आप्शन आता है अटेश्मेंट ऑफ प्रॉपर्टी जो प्रॉपर्टी है उसको कोट अटेच करने के लिए ओडर देती है जब प आप्लिकेशन लगा और कोट ने ओडर दिया जिदा कि प्रॉपर्टी ती उस प्रॉपर्टी को अटेच करने के लिए और इस केस में भी यह सेम कोट ने किया कि अटेश्मेंट का प्रॉपर्टी का ओडर दे दिया कोट ने तो लेकिन इसमें थर्ड पार्टी जो था उसने एक application लगा है कि यह property जिस property को attachment के लिए court ने order दिया है वो property मेरा है नो की जो petitioner है उसके husband का है तो court ने यह देखते हुए court नहीं इस बात को consider किया कि जो wife ने file किया है वो सही नहीं है और wife उस property पर claim नहीं कर सकती विकाज वो property husband का नहीं था जो objection wife में लगा थी यह सारी चीज़े dismiss कर दिया और सेम डेट में court ने जो बाला चूर सिविल court था उसने यह भी order दिया कि जो property है वो husband की नहीं है वो किसी और की है और जो file आया था पंचकुला से हो पंचकुला में अगें file भेज दिया गए देखिए होता क्या है कि अगर सब्सक्राइब के साकेद district में अगर कोई execution लगा है और जो property husband का करकर दुमा court के jurisdiction में आता है तो property का जो execution का matter है वो साकेद court भेज देगा करकर दुमा court में और वो जो court है वो execute करेगी अगर जैसे की attachment का order है तो वो attach कराएगी court और फिर उसके बाद जो भी पैसे का recover करना हो वो recover होगा तो सेम ऐसे हुआ था तो इसमें यह हुआ कि अगें पंचकुला court में फाइल पूरा भेज दिया गया तो वाइफ जाती है court court के अगेंस जो लुवर कोट है उसके order के अगेंस वाइफ अप्रोच करती है हाइप को पंजाब हर्याना हाइप को और यह बोलती है कि जो दिस्टी कोड ने order दिया था उसमें एरर है ऑडेट जो हाइक था उसने यह बोला कि जो प्रॉपरटी का डिटेल वाइफ ने कोई में कहता है तो वाइफ आप्लीकेशिंदा इस्यटनियल अबेकर सकती है court ने कहा कि दूसरे की प्रॉपरटी आटैज नहीं कर सकती कोट और यह भी बोला कि जो प्रॉपर्टी का डिटेल दिया है वाइफ ने उससे हस्बेंट का हस्बेंट का कोई लिंक नहीं है तो वाइफ नहीं नहीं किया तो जो भी प्रॉपर्टी किसी अधर से लेटे थे तो प्रॉपर्टी अटे no husr PP कोई थे फोपरटी कोई नहीं नहीं को क्वेंट का कोई ऽच्ञा पर्चजबंट में अठ sık IRS तो आई होप यह वीडियो आपको समझ में होगा इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन पूछ सकते हैं थांक्यू